नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ganesha Astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका ज्योतिष के इस प्रोग्राम में। आज हम इस स्पेशल video main baat करने वाले हैं Kark Rashi वालों के लिए क्या लेकर आए हैं ये वक्री शनि, क्या करेगा ये वक्री शनि और क्या सावधानी हम बरत सकते हैं। हाँ जी, शनि वक्री हो रहे हैं। देखिए, तीन ग्रह हैं जिनके गोचर का बहुत ज़्यादा महत्व है, राहु, गुरु और शनि। तो शनि उनमें से एक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने भी सुना होगा साढ़े साती, ढैया, तो शनि का गोचर अपने आप में बहुत महत्व रखता है। तो वही शनि जो है वक्री हो रहे हैं। तो वक्री का मतलब क्या हुआ? सबसे पहले तो वक्री का मतलब जो सीधा ना हो, जो वक्र हो, सीधी रेखा वक्री रेखा आपने पढ़ा होगा। अष्टावक्र जी का नाम सुना होगा, जो आठ जगह से जो शरीर उनका थोड़ा टेढ़ा था, अष्टावक्र जी, जिन्होंने अष्टावक्र गीता लिखी है, जो अद्वैत जो हमारा फिलॉसफी है उसका बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ है, आपको पढ़ना चाहिए। इसके साथ साथ वक्री का अर्थ होता है जो पीछे जाता हो, जो वापस जाना चाहता हो, जो उल्टा लौट रहा हो, उस तरह से। वास्तव में कोई ग्रह वक्री होता नहीं है, कोई ग्रह उल्टा लौटता नहीं है, पर ऐसा दिखता है, ऐसा दिखता है जैसे कि आप एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, अगर कोई ट्रेन जो आगे जा रही है पर उसकी स्पीड जो है वो ज़्यादा है, दूसरी ट्रेन है वो भी आगे जा रही है पर उसकी जो स्पीड है वो कम है। तो ऐसे में क्या होगा, आगे वाली ट्रेन में जब कोई व्यक्ति है वो पीछे वाली ट्रेन को देखेगा तो उसे ऐसा लगेगा जैसे कि वो पीछे जा रही हो, पर वास्तव में वो भी आगे ही जा रही है। तो इसी तरह से होते हैं वक्री ग्रह। अब इसके रिजल्ट की बात आए तो वक्री ग्रह बहुत कार्मिक होते हैं, बहुत स्ट्रांग होते हैं। कोई भी ग्रह वक्री जब होता है, जब वो पृथ्वी के पास होता है, उसका बिंब बहुत बड़ा बनता है और भारतीय ज्योतिष में उसको चेष्टा बल भी मिलता है, वो स्ट्रांग हो जाता है। यहाँ तक भी लिखा है कि अगर सही आ, दो तीन वक्री ग्रह कुंडली में हो तो व्यक्ति राजा हो सकता है। इसका मतलब वक्री ग्रह कोई बुरा तो ग्रह नहीं होता, डिपेंडिंग वो किन भावों का स्वामी है, कहाँ बैठा है, ये सब चीजें डिसाइड करती हैं कि उसका रिजल्ट कैसा आएगा। उसका निसंदेह जो प्रभाव होता है व्यक्ति व्यक्ति का व्यक्ति के ऊपर वक्री ग्रह का और ग्रहों से ज्यादा होता है। ऐसे में शनि का वक्री होना क्या करेगा? देखिए, जब भी शनि वक्री हो तो थोड़ा सा कंफ्लिक्ट आता है, किसके साथ? ऑथोरिटी के साथ। आपसे जो बड़े हैं, जो ऑथोरिटी हैं, जैसे घर में माता पिता हो गए, ऑफिस में आपके बॉस हो गए, गवर्नमेंट हो गई, जो बड़े हैं, ऑथोरिटी जिनके पास है, उनके साथ कंफ्लिक्ट होने की संभावना होती है। क्योंकि कंफ्लिक्ट ऑथोरिटी से इसलिए क्योंकि शनि का जो है कंफ्लिक्ट किससे रहता है? सूर्य के साथ। और सूर्य कौन है? ऑथोरिटी है, राजा है, तो ऑथोरिटी के साथ कंफ्लिक्ट का वो रहता है।
चांस रहता है। तो सावधानी क्या रखें, डिप्लोमेटिक रहें, फालतू की बात में ना उलझें। ऐसे समय में अगर बॉस कुछ कहते भी हैं तो उसकी बात को अगर कुछ इस तरह से समझाएं या तो इग्नोर करें या इस तरह से डील करें कि वो बात बढ़े ना, बात को वहीं ख़त्म कर दें। ये सावधानी आप कार्मिक रूप से रखेंगे। और धार्मिक रूप से सूर्य को जल देते रहें, सूर्य को जल देना इस समय में बहुत अच्छा रहेगा। और माता काली की पूजा, बजरंगबली हनुमान की पूजा शनिवार के दिन आप कर सकते हैं, वो भी बहुत बेस्ट है। इसके साथ साथ शनि किस भाव में वक्री हो रहे हैं, किन भावों के स्वामी हैं, वो भी देखना होगा। आपके लिए वो सप्तम भाव के स्वामी होकर सप्तम में ही वक्री हो रहे हैं और अष्टम भाव के भी स्वामी होकर सप्तम में वक्री हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं मैरिज मैरिज क्वालिटी पर असर पड़ेगा, आपस में संबंधों पर, प्रेमी प्रेमिका के बीच और पति पत्नी के बीच संबंधों में थोड़ी सी दूरी, थोड़ा ठंडापन आएगा, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा हो सकती है। यहाँ आपको हो सकता है आपको अपनी पत्नी या अपने पति के लिए कुछ ज़्यादा करना पड़े और ये कहीं ना कहीं पिछले जन्म का कुछ लेन देन है, तो आप उसको निसंकोच भाव से कर दें, उसके बारे में ज़्यादा ना सोचें, क्योंकि कहीं ना कहीं वक्री ग्रह पुरानी चीज़ों को वापस लाता है, पिछला कुछ लेन देन है वो वापस आता है। कुछ लोगों की ज़िंदगी में पुराने दोस्त, पुरानी प्रेमी प्रेमिका, मित्र, क्लाइंट, जॉब, बिजनेस आ सकते हैं। मतलब कोई ऐसा प्रोजेक्ट जो पुराने समय में कभी आपके पास था, किसी कारण से पूर्ण नहीं हो पाया, तो आपके बॉस फिर से आपको उस प्रोजेक्ट पर या फिर से कोई ऐसी जगह जहाँ पर आप पहले रह चुके हैं वहाँ आपका ट्रांसफ़र या उसके आसपास हो सकता है, क्योंकि शनि पुरानी चीज़ों को वापस लाएंगे। और ये अच्छी बात है, ये अच्छी बात है। ये समय वास्तव में चीज़ों को, पुरानी चीज़ों को देखने का है, संभालने का है, उनको सुधारने का है, आगे बढ़ने का नहीं है। कोई नया काम करने के लिए समय उचित नहीं है, पर जो काम आप पहले से करते आ रहे हैं उसकी गलती ढूंढकर उसको ठीक करने का है, उसमें सुधार के लिए कोई नई चीज़ चाहिए तो वो आप कर सकते हैं, पर एकदम से बिल्कुल नया काम करने के लिए समय अच्छा नहीं है। किसी की जन्म कुंडली में अगर ऐसे शनि है वक्री और इसी स्थान पर है तो उस पर रिजल्ट ज़्यादा रहता है। जिनकी जन्म कुंडली में शनि वक्री होते हैं वो थोड़े से इंट्रोवर्ट होते हैं, थोड़े से आइसोलेशन को पसंद करते हैं, सोशल होने में उन्हें थोड़ी सी दिक्कत होती है। काम डिसाइड करने में मुझे क्या करना है उनको अक्सर लेट हो जाया करता है। अक्सर लोगों को उनके बारे में गलत फहमियां हो जाया करती हैं। वास्तव में बहुत ही बहुत ही कह सकते हैं अच्छे होते हैं, दिल से भी अच्छे होते हैं और उनके अंदर कैपेसिटी भी बहुत होती है, स्टेमिना भी बहुत होता है किसी चीज़ को करने का, पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा सोशली नहीं होते, थोड़ा सा उनको भय डर सा भी होता है अपने अपने टैलेंट को दिखाने का। जैसे आप कुछ न कुछ लड़के आपने देखे होंगे जो लड़कियों से बहुत ज़्यादा बातें नहीं कर पाते हैं, या लड़कियां भी ऐसी हैं जो नहीं कर पाती हैं, हालांकि वो ऐसी उनको एटमॉस्फेयर भी मिला है उसके बावजूद भी।
अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं और दिखाते वो कुछ इस तरह से हैं जैसे कि वो बहुत रफ टफ हैं, उन पर किसी चीज़ का असर नहीं पड़ता। वास्तव में ऐसे नहीं होते हैं। तो वो जो दोहरापन है वो उसको थोड़ा समझ के उससे ऊपर आना होगा, ओवरकम होना होगा, सोशली थोड़ा सा डिप्लोमेटिक होना होगा और बातों को दिल में न रख के कम्युनिकेशन की तरफ जाना होगा तो चीज़ें बेटर होंगी। वो कम्युनिकेशन करने में थोड़ा सा आ, संकोच करते हैं, इस वजह से उनका अपने मित्रों के साथ, फ्रेंड्स के साथ, पिताजी के साथ, बॉस के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। लोग उनको एरोगेंट भी समझ लेते हैं, पर वास्तव में ऐसा नहीं होता है। स्पिरिचुअलिटी के लिए बहुत अच्छा है। इंटेलेक्चुअल जो लोग होते हैं, धार्मिक जो प्रैक्टिकली इंटेलेक्चुअल होते हैं, जो वास्तव में सत्य को जानना चाहते हैं, उनसे ऐसे लोगों की अच्छी टैली होती है, अच्छा कह सकते हैं विचार मिलते हैं। पर कुछ जो चाइल्डिश जो लोग होते हैं, जो थोड़ा सा इजी गोइंग होते हैं, थोड़ा सा ऐस मौज करना चाहते हैं, उस तरह के लोगों से उनके विचार कम मिलते हैं। तो वो सभी के साथ घुल मिल पाने में उन्हें थोड़ी दिक्कत रहती है, वो चीज़ इनको सीखनी होगी। जो जिनका जन्म का है या ऐसे समय में जो व्यक्ति जब बच्चे जन्म लेंगे, कुछ जो बच्चे जन्म लेंगे आपके 23 मई से 11 अक्टूबर, तो उनके माता पिता के लिए बहुत अच्छी बात है। वो शुरू से इस चीज़ को समझ सकते हैं, उनको सुधार सकते हैं, उस पर ध्यान दे सकते हैं, तो उनके लिए जो है ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा लाभदायक होगी। गोचर में भी ये कहीं ना कहीं आपके अंदर थोड़ा सा आइसोलेशन ला सकता है, आपका थोड़ा सा मन काम से थोड़ा सा हट सकता है, आपके संबंध थोड़े से आपसे हायर अथॉरिटी और आपसे जो नीचे वाले हैं, जो आपके सेवक हैं उनसे, क्योंकि सही शनि कहीं ना कहीं सेवक से जुड़ा हुआ भी है। वक्री का मतलब जो नॉर्मल ना हो, तो उनके और आपके बीच में भी किसी तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। आप किसी सेवक के साथ ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट हो सकते हैं, तो उस चीज़ को थोड़ा लिमिट रखें, कहाँ आपको स्ट्रिक्ट होना है, कितना होना है, उसका थोड़ा सा ध्यान रखें। या कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बात हो सकती है, हो सकता है वो सेवक आपके कोई चोरी कर ले या गलती कर दे, तो उसको दंड भी देना है, तो उसकी एक लिमिट को आपको क्रॉस नहीं करना है, उस चीज़ का ध्यान रखना है। शनि यहाँ पर आपकी जो बिजनेस है, अगर आप किसी बिजनेस में हैं तो पुराने पार्टनर्स जो आपके रहे हैं उनसे आप कोई काम करें, नया काम ना करें। कोई नया व्यक्ति अगर आता है लेके कि भाई देखिए हमारे पास इतना अच्छा आ, ये प्रोजेक्ट है, तो उसको या तो साइन ही ना करें बिल्कुल नए को, और अगर करते भी हैं तो हर चीज़ को, एक एक चीज़ को जान के, देख के, भाग्य के भरोसे नहीं कब कैसे क्या होगा, पूर्णतः अगर आपको लगता ही है कि हाँ हंड्रेड परसेंट भाई बहुत ही अच्छा है तभी जाएं, वरना ऐसे समय में नई चीज़ जाने से पहले पुरानी चीज़ों को सुधारने का, पुराने लोगों से मिलने का, पुराने दोस्तों से, पुरानी कंपनी के थ्रू, पुराने जो आपकी जानकारी के थ्रू जो सोर्सेस है उसके थ्रू ही आगे बढ़ने का, उसमें सुधार का है। आप इसको एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, जैसे कि कोई व्यक्ति है, उसको काम दिया गया है, एक कुल्हाड़ी से एक पेड़ को काटना है जो काफ़ी मोटा पेड़ है, उसका तना काफ़ी मोटा है, तो वो काटता है काटता है और एक दो दिन बाद बहुत ज़्यादा थक जाता है और वो जो कुल्हाड़ी भी है वो शार्प नहीं रहती है। तो ऐसे में उसके पास दो ऑप्शन है। एक तो कहते हार मत मान, मेहनत करे जा दबा के, तो उसमें क्या होगा, कुल्हाड़ी चूंकि अब शार्प नहीं रही है, वो मेहनत तो करेगा, पसीना तो बहेगा, पर रिजल्ट कुछ आएगा नहीं और शायद ही वो काट पाए, वो थक के गिर जाएगा। दूसरा है कि अब वो थोड़ा सा बैठे आराम करे, बैठ के फिर आराम से देखे अपनी कुल्हाड़ी को कि कहाँ क्या गलती चल रही है, क्यों ये ऐसी हो गई है टेढ़ी मेढ़ी, इसको फिर थोड़ा सा इकसार और शार्प करे, थोड़ा सा मुंह हाथ पैर धोए, रेस्ट करे और फिर फिर से काम करे। तो किस सिचुएशन में काम जल्दी होगा और बढ़िया होगा, दूसरी में होगा ना। वही बात वक्री ग्रहों की है, वो चाहते हैं कि थोड़ा रेस्ट लिया जाए, थोड़ा सा देखा जाए। ऐसा तो नहीं आप गलत डायरेक्शन में ही भागे जा रहे हैं, तो डायरेक्शन फिर बदलने की ज़रूरत है और सुधार लाने की ज़रूरत है, चीज़ों में कुछ अपग्रेड करने की ज़रूरत है। शायद कुछ एक आध स्किल और सीखनी हो आपको उस काम के लिए, तो उस स्किल को सीखने की ज़रूरत है। एकदम से नया काम करने के लिए अच्छा नहीं है। मतलब कि बिजनेस से जॉब, जॉब से बिजनेस, या बिजनेस आप एक चीज़ का कर रहे थे और अचानक से दूसरी चीज़ का जाने से पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि उसी बिजनेस में समझें कि वो क्यों नहीं चल रहा है, दूसरों का तो चल रहा है ना उसी चीज़ का, तो क्या कमी है, उसी को सुधार किया जाए। इसी तरह से रिश्तों का भी है। तो अगर किसी के लड़ाई झगड़ा चल रहा है पति पत्नी प्रेमी प्रेमिका में, तो तोड़ने की बजाय उसी रिश्ते या नया स्टार्ट करने की बजाय उसी रिश्ते में देखा जाए क्यों हम लोग आपस में बना के नहीं चल पा रहे हैं। अगर हमारे बीच प्यार है तो ऐसी क्या बात है, क्या कम्युनिकेशन का डिफरेंस है, क्या ऐसी चीज़ है जिसको, क्योंकि वो चीज़ तो आगे भी कंटिन्यू कर सकती है और उसका रिजल्ट आगे भी नेगेटिव हो सकता है। ऐसा नहीं है कि अगर उस चीज़ को नहीं सुधारा गया तो अपने आप सुधर जाएगी। तो कारण क्या है फिलहाल में, पास्ट में, भूत में, वो सब चीज़ें हैं। ये शनि आपकी ज़िंदगी में पुराने जन्मों का कोई रिश्ता हो उसको ला सकते हैं, या फिर इसी लाइफ की कोई ओल्ड गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, दोस्त, फ्रेंड, कोई भी पुरानी जो चीज़ है वो आपके प्रोजेक्ट, ये सब चीज़ें आपकी लाइफ में ला सकते हैं। यहाँ पर शनि शनि की दृष्टियों की बात करें तो पिता के भाव पर पड़ेगी, लग्न पर पड़ेगी और चतुर्थ भाव पर पड़ेगी। पिता का भाव मतलब भाग्य का भाव, तो गुरुओं के साथ, पिताजी के साथ, बॉसेस के साथ थोड़ा सा संभल के रहना है, बना के रखनी है। लंबी यात्रा करते वक्त भी थोड़ा सा ध्यान रखना है। भाग्य थोड़ा सा धीरे से साथ देगा। हालांकि ये शनि का वक्री होना कहीं ना कहीं आपको शत्रुओं के ऊपर विजय करा सकता है। पुराने समय से कोई दुश्मनी चली आ रही है तो उसमें आपको विजय मिल सकती है। विदेश यात्रा करा सकता है, बाहर ले जा सकता है और यात्राओं के लिए अच्छा है।
छोटे भाई पड़ोसियों के साथ थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग करा सकता है। शनि की जो सीधी दृष्टि लग्न पर है, ये आपको थोड़ा सा एरोगेंट बना सकती है, एरोगेंट बना सकती है, रूड बना सकती है, या फिर दूसरों को ऐसा लग सकता है, दूसरों को ऐसा लग सकता है, मतलब आप उनके प्रति एरोगेंट नहीं है, रूड नहीं है, पर आप कुछ ऐसा कह सकते हैं अपनी सोच के अकॉर्डिंग, बिना जाने दूसरे की पूरी सिचुएशन को, कि उसको ऐसा लगेगा कि भाई ये तो बड़ा एरोगेंट है, बहुत ही अपने में ईगो वाला व्यक्ति है। वास्तव में ऐसा है नहीं, बस हुआ इसी वजह से है क्योंकि आपने उसकी सिचुएशन को समझने की कोशिश नहीं की, और खुद तो ये पॉसिबल नहीं है। देखिए, किसी का दूसरे का दर्द आप महसूस तो नहीं कर सकते ना, पर एज ए ह्यूमन आप उसको समझने की कोशिश कर सकते हैं, जानवर नहीं कर पाते। वो आप में एक कैपेबिलिटी है, एक नई चीज़ है मनुष्य के पास जो औरों के पास नहीं, कि वो दूसरे के लिए दूसरी आ, के लिए सोच सकता है और तो और पूरी पृथ्वी के लिए सोच सकता है। तो उस चीज़ का थोड़ा यूज करने की ज़रूरत है। अदरवाइज यहाँ पर ये शनि थोड़ा सा भ्रम पैदा कर देंगे लोगों के मन में कि आप कहीं एरोगेंट तो नहीं है, रूड तो नहीं है। वास्तव में ऐसा नहीं है। शनि की दसवीं दृष्टि आपके चतुर्थ भाव पर है और माता के भाव पर है, तो माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। माता से, मातृभूमि से दूरी बना सकता है, आपको बाहर ले जा सकता है। माता के स्वास्थ्य का और उनके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, तो उसका थोड़ा ध्यान रखें। देखिए, माता और पिता का बाई चांस अगर वो कहीं गलत भी है तो आपका फर्ज बनता है कि उस गलती को एकदम भूल जाएं जहां तक है, और अपना कर्तव्य जरूर निभाते रहें। हाँ, आप उनको समझाएं, अगर वो किसी गलत पाथ पर हैं तो आप उनके गलत पाथ में साथ ना दें, उनको समझाएं कि भाई देखिए ये सही रास्ता है, इस पर ऐसे चलना चाहिए, पर अपनी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है उससे कभी आप मुंह नहीं मोड़ सकते, क्योंकि वो आपका कर्तव्य है। शनि यहाँ कहीं ना कहीं पति पत्नी के रोल में भी यही दिखा रहे हैं। आपका स्पाउस, आपकी पति या पत्नी हो सकता है कुछ ऐसे पाथ को फॉलो करे जो आपको पसंद ना आ रहा हो पिछले समय में, तो आपकी ड्यूटी बनती है आप उसको समझाएं, आप उसको प्यार से बताने की कोशिश करें, पर उनकी प्रति जो आपका निष्ठा है, आपकी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है, जो आपकी जिम्मेदारी है, उसको आपको सतत निभाते रहना होगा, तभी शनि यहाँ पर आपको अच्छा रिजल्ट देंगे। यहाँ शनि का अच्छा रिजल्ट देना लेना है तो हार्डवर्क, मेहनत, डिसिप्लिन, अनुशासन, दया, आपसे जो कमजोर हैं उनके प्रति, वृद्ध के प्रति, जीव जान जंतु जानवर जो हैं उनके प्रति उसका रखना बहुत ज़रूरी है। छल, कपट, धोखा, इन सब से बिल्कुल अलग रहना ज़रूरी है, क्योंकि शनि जो है वो दंड नायक हैं। अगर कोई गलत रास्ते पे चलता है तो उसको दंड देना पसंद करते हैं, अगर कोई सही रास्ते पे चलता है तो फिर वो उसको अवार्ड्स भी देते हैं, वो उसको रिवॉर्ड्स भी देते हैं, वो उसको इनाम भी देते हैं। ऐसा शनि का नेचर है, इसीलिए उनको दंड नायक कहते हैं, न्यायाधीश कहते हैं। न्यायाधीश वही हो सकता है जो आ, एकदम थर्ड पार्टी की तरह हो, जो जैसा हो वैसा ही रिजल्ट दे, इस चीज़ को छोड़ के कि उस पर दया आई नहीं आई, वो जैसा कर्म वैसा फल, उसमें विश्वास करने वाले हैं शनि महाराज, इसलिए उनसे कुछ लोग डरते भी हैं।
तो हमने शनि की दृष्टियों की बात की, शनि के नेचर की बात की, आपके लिए शनि क्या लेकर आए उसकी बात की। रेमेडी के रूप में एक बार फिर से बता देता हूँ, हनुमान जी की पूजा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। शनिवार वाले दिन उनको आप चमेली के तेल का या तिल के तेल का दीपक जला सकते हैं। माता काली की पूजा, उनको आप सरसों के तेल का दीपक जला सकते हैं शनिवार को शाम को। पीपल का पेड़ की पूजा, उसकी जो प्रार्थना है वो भी परिक्रमा वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। जब भी आप माँ हनुमान जी की पूजा करते हैं, हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, सुंदरकांड पढ़ते हैं, तो उसमें जो भगवान श्री हनुमान के जो गुण हैं उनको समझने की कोशिश करें। भक्ति का मतलब सिर्फ पढ़ लेना नहीं है, वो आपका हनुमान जी के प्रति आकर्षण होना चाहिए, आपको उनके गुणों में जानने में रुचि होनी चाहिए, और जब इतनी रुचि होगी तो वो गुण आप में ना आए ये हो ही नहीं सकता। इसीलिए कहा गया है कि आप ईश्वर जो चुनते हैं जो, और आप वो बहुत सोच समझ के चुनना चाहिए। यही एक सगुण ईश्वर की जो प्रार्थना है उसका एक लाभ भी है, बहुत बड़ा लाभ है, क्योंकि उसके गुण आपके अंदर आते हैं। जब आप कहते हैं निर्गुण तो किसी भी गुण नहीं है, ना कोई आकार है ना कोई गुण है, तो वो चीज़ आपके मैनिफेस्टेशन से बाहर है और आप कुछ ग्रहण नहीं कर पाते बहुत ज़्यादा उसमें। और जब सगुण की बात करते हैं तो आप भगवान श्री गणेश की पूजा करेंगे तो उनके जो गुण हैं, बुद्धिमानी के लिए क्या ज़रूरत है, उनकी हर एक चीज़ में एक सिंबल है, एक आ, एक रहस्य है, जो जैसे जैसे आप उसको जानेंगे वैसे वैसे आपके अंदर उन ज्ञान का, उन चीज़ों का प्रादुर्भाव होगा। और एक डीप साइंस भी है जिसको हम सनातन धर्म कहते हैं, तो उसको समझने की, जानने की ज़रूरत है। कुछ लोग जानते ही नहीं है तो वो बात अलग है। खैर, हनुमान जी की पूजा, माता काली की, भोलेनाथ और भगवान श्री कृष्ण, इन चारों की पूजा मेनली जो है वो जो है शनि महाराज के लिए की जाती है। इसके अलावा दान पुण्य शनिवार को हम करते हैं। गरीब लोग हैं, शमशान है, हॉस्पिटल है, जेल है और आपका वृद्धाश्रम है, यहाँ पर कोई दान वगैरह सहायता किसी भी तरह की आप करते हैं शनिवार को, बहुत अच्छी बात है। इसी के साथ साथ शनिवार के अलावा दूसरे भी दिन हैं, उस दिन भी ऐसा नहीं कि दूसरे दिन आपको कोई अगर भूखा व्यक्ति दिखाई दिया तो आप उसको खाना नहीं देंगे, अगर आपके पास है, आप वेट करेंगे कि भाई शनिवार को ही देंगे, वो गलत हो जाएगा थोड़ा। उसको समझने की ज़रूरत है, वो उसको आप अंधविश्वास में नहीं लाना है, अंधविश्वास में नहीं लाना है। वो आप मंडे को भी आप कर सकते हैं, आप फ्राइडे को भी कर सकते हैं। अगर वास्तव में कोई व्यक्ति परेशान फ्राइडे को है और आप उसका वेट शनिवार तक करेंगे तो ये गलत बात हो जाएगी। तो डॉक्टर वाली बात हो जाएगी कि ऑपरेशन शनिवार को ही करना है और पेट में दर्द आज हो रहा है, तो किसी भी तरह से लॉजिकल नहीं है। तो इस बात को समझें, वो एक दिन अगर आपको चूज करना है तो शनिवार दिया गया है, अदरवाइज आपको हमेशा आपसे जो बड़े हैं उनका आदर करना है, आपसे जो कमज़ोर हैं, गरीब हैं, इस तरह के जो लोग हैं, वो अगर किसी अपॉर्चुनिटी है तो जब भी जैसे भी अपॉर्चुनिटी हो उनकी हेल्प आदि अपने मन से, दिल से करनी है, तो आपको शनि का ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा।
यही बात काले कुत्ते के, काले गाय वगैरह के लिए भी जाती है। अगर काले कुत्ते को बहुत ज़्यादा पेट भरा हुआ है तो आप भूरे कुत्ते को खिलाएं, क्योंकि वो बेचारा भूखा है, उसको ज़रूरत है। और काले को फिर मंडे को डाल दें खाना, जब जिस दिन उसको नहीं मिल रहा। इस चीज़ का ध्यान रखें। तो ये था मेरी तरफ से कर्क राशि वालों के लिए वक्री शनि क्या करेगा, उसकी क्या सावधानी कर सकते हैं, क्या हम करें ताकि हम उसके शुभ रिजल्ट को ले पाएं। I hope आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा। आपका कोई भी सुझाव हो तो उसको अवश्य दीजिएगा। इसी के साथ मिलेंगे हम नेक्स्ट video में। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, सभी का ख्याल रखें। नमस्कार।